हेलो और वल्कम टू टीवी का बटाका वेल दोस्तों आखिर इसलाम कबूल करने के बाद क्यूं पच्छता रही है राखी सावंथ ऐसा क्या हो गया कि राखी सावंथ के आसू ही नहीं रुक रहे शादी के साथ महीनों के अंदर अंदर राखी सावंथ की जंदगी पूरे तर वेल दोस्तों टेलिवेजन इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कॉंट्रोवर्शिल कुईन माने जाने वाली राखी सावंथ इस वक्त काफी ज्यादा परेशान है हाल ही में उनका एक फोन कॉल वायरल हुआ है जिसमें वो एक इंटरव्यू दे रही थी फोन कॉल पे और अपने जीवन के सारे दुख को बया कर रही थी इस दोरान उन्होंने बताया कि साथ महीने पहले दोनों ने ही यानि की आदिल और साथिसाथ राखी सावंथ दोनों ने ही आपसी सहमती के साथ निका किया था और वो आदिल से इतना प्यार करती थी कि उन्होंने उनकी खातिर इसलाम को कबूल भी कर लिया था एकिन ये भी बताया कि उन्होंने अपना नाम बदल लिया था और राकी सावनस से अपना नाम फातिमा कर लिया था सिर्फ और सिर्फ आदिल खान के कहने पर ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि राखी स्थामत ने कौर खुला सकिया कि शादी के कुछी दिनों बाद उन्होंने आदिल के फोर में कुछ ऐसा देखा जिसके बाद उन्हें आदिल पर शक होने लगा लेकिन जब उन्होंने अपनी तस्वीरें वाइरल करने की कोशिश की या फिर ये कहा जाए कि सोशल मीडिया पर डालने की इच्छा जाहिर की तब आदिल खान ने ऐसा कुछ भी करने से उन्हें इनकार कर दिया और कहा कि हमें इस वक्त अपने रिलेशन्शिप में प्रिविसी रखनी चाहिए लेकिन दोस्तों आखिर कार खबर सामने आई है कि आदिल खान ने अचानक से ही अपनी और राकी सावंत की शादी को रियल बताने से मना कर दिया है जब राकी सावंत ने सोशल मीडिया पर अपने और आदिल के निकाह की तस्वीरों को शेयर किया तब आदिल खान से भी मीडिया परसन्स ने सवाल जवाब किये लेकिन उन्होंने सावत तोर से राकी से किसी भी तरह के रिष्टे को इनकार कर दिया और कहा कि ये सब कुछ पूरे तरीके से फेक है फोन कॉल पर जब वो इंटर्वियो दे रही थी तब उनका दड़ बया हो गया और रोते रोते उन्होंने कहा कि वो समझ ही नहीं पा रही कि उनसे ऐसी क्या गलती हो गई कि आदिल ने उनके साथ ऐसा किया आदिल की खुशी के लिए उन्होंने धरम तक छोड़ दिया था और उन्होंने अपना नाम भी बदल लिया था अगर उन्हें कुछ शिकायत होती तो वो उनसे जरूर कहते लेकिन अचानक क्या हुआ वो समझ नहीं पा रही और इस वक्त अपनी मा की तब्यत भी खराब होते हुए वो देख रही है साती साथ अपनी जिंदगी भी खराब होते हुए उन्हें देखनी पड़ रही है और रा